हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं doctor Kumar education clinic. I am post doctorate in clinical medicine and the metabolic science and last 18 year से मैं as a clinical physician practice कर रहा हूँ साउथ दिल्ली छतरपुर में। तो आज हम बात करेंगे कि लिवर का बढ़ जाना क्या समस्या होती है और ये कितना सीरियस है और ये कितना लाइफ थ्रेटनिंग होता है और इसको हम कैसे समझें, इसके क्या कारण होते हैं, फिर इसको हम कैसे ट्रीट करें। उससे पहले मैं आप सब लोगों को एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि व्हाट्सएप पे मैं सब लोगों को पर्सनल रिप्लाई नहीं कर सकता, मैं सभी लोगों का पर्सनल कॉल भी नहीं ले सकता। मेरे लिए उन लोगों से बात करना पर्सनली पॉसिबल नहीं है क्योंकि मुझे पर डे लगभग 50 पेशेंट देखने होते हैं। उसके बाद मेरा और भी काम है, youtube का काम है, फिर मैगजीन्स के लिए आर्टिकल्स लिखने हैं, पढ़ाना है, तो I am entirely busy. लेकिन मैं आप सब लोगों से एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि यदि आपको मेरे से कोई CONSULTATION चाहिए तो आप स्ट्रेट फॉरवर्ड व्हाट्सएप पे CONSULTATION के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं, वो ऑनलाइन CONSULTATION हो या फिर पर्सनल CONSULTATION हो। लेकिन ज़रूरी ये है कि यदि आप दिल्ली में नहीं हैं, दूर हैं और आप नहीं आ सकते, तो मैं आपको पर्सनली एडवाइस दूंगा कि आप अपने आसपास कोई भी इंस्टीट्यूशनली क्वालिफाइड डॉक्टर्स से आप परामर्श लें, लेकिन आप अपने डॉक्टर को टाइम दें, डॉक्टर्स पे आप बिलीव रखें और कुछ समय दें डॉक्टर को। मैंने देखा है कि आजकल बहुत सारे लोग बहुत जल्दी जल्दी डॉक्टर चेंज करते हैं, मल्टीपल थॉट्स के साथ रहते हैं, वो चार दो दो तीन तीन चार चार डॉक्टरों से एक से साथ एडवाइस ले लेते हैं। तो मैं आपको ये सलाह दूंगा कि आपका डॉक्टर आयुर्वेदिक हो या फिर होम्योपैथी वाला हो या फिर मॉडर्न medicine वाला हो, आप डॉक्टर का चुनाव सोच समझ के करिए, लेकिन डॉक्टर को टाइम दीजिए, डॉक्टर्स पे आप बिलीव रखिए, कुछ समय दीजिए, क्योंकि आपको यदि कोई प्रॉब्लम है तो कुछ समय ज़रूर लगेगा। और बहुत जल्दबाजी मत करी करिए, हड़बड़ाहट मत करिए। आपको हमसे कोई परामर्श चाहिए तो आप हमें व्हाट्सएप पे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। I hope uh, मेरी ये रिक्वेस्ट आप समझेंगे और आप उसके अकॉर्डिंग मैनेज करेंगे चीज़ों को। तो आज हम बात करते हैं कि ये जो लिवर का बढ़ना है ये आखिर क्यों होता है और इसके पीछे क्या कारण रहते हैं। आपने देखा होगा कि जब आप कई बार अल्ट्रासाउंड कराने जाते हैं कि कोई डाइजेस्टिव रीज़न होता है या फिर आपको स्टोन हो गई होती है या फिर कोई कॉन्स्टिपेशन ज़्यादा रहता है या पेट दर्द ज़्यादा रहता है या फिर आपको कोई ब्लीडिंग वगैरह हो गई होती है या आप अल्कोहल लेते हैं या आपका फैटी लीवर हो जाता है, तो आप देखेंगे कि अल्ट्रासाउंड होता है, उसमें डॉक्टर आपको एक कॉमन सी बात बोलता है, तिल्ली बढ़ गई है आपकी, या फिर आपका फैटी लीवर हो गया है, या फिर वो बोलेगा कि आपको कोई स्टोन है, गॉल ब्लैडर स्टोन या किडनी स्टोन उस तरह का, या फिर किडनी में स्वेलिंग है, और एक जो और भी एक कॉमन सी चीज़ वो सामने आप लिखी मिलेगी आपको कि hepatomegaly हो गया है आपको। इसका मतलब ये होता है कि लिवर थोड़ा सा इनलार्ज हो गया है, यानी कि आपका लिवर का साइज़ बढ़ गया है, लिवर का जो शेप होता है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो आखिर ये कितनी बड़ी समस्या है। बहुत सारे लोग इसको आ, कोई सीरियस इन्फेक्शन या कैंसर मान लेते हैं या फिर वो बहुत ज़्यादा दुखी परेशान हो जाते हैं, तो इसको आप समझने की कोशिश करिए। आ, इसके पीछे कॉजेज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा कॉजेज़ नहीं है क्लियर, लेकिन फिर भी कुछ क्लिनिकल कॉजेज़ होते हैं, तो उसके बारे में आपका जानना बहुत ज़रूरी है। इन्फेक्शन के कारण आपका लिवर बढ़ सकता है। आ, आपको ओबेसिटी यदि है, मोटापा है, वजन बढ़ रहा है आपका, तो आपको ये होगा। यदि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मस्कुलर एक्सरसाइज करते हैं और आप प्रोटीन या फिर आ, आप कैफीन बहुत ज़्यादा लेते हैं तो फिर आपको ये दिक्कत हो सकती है। फैटी लिवर के कारण भी ऐसा होता है। और viral हेपेटाइटिस यानी कि लिवर का इन्फेक्शन जो होता है वो भी कई बार रिस्पॉन्सिबल होता है इसके लिए। टॉक्सिन्स यानी कि बहुत ज़्यादा यदि आप आउटसाइड फूड लेते हैं, जंक फूड लेते हैं, बहुत ज़्यादा आप मतलब शुगर वाला या बहुत ज़्यादा फैट वाला खाना खाते हैं, तो फिर आपका टॉक्सिन्स का लेवल ज़्यादा होगा और उसके कारण भी आपका लिवर इनलार्ज हो सकता है। इसमें एक जेनेटिक डिस्पोजिशन होता है, मतलब जेनेटिक रीज़न होता है इसमें कि जेनेटिक रीज़न से मतलब है कि ये ख़ानदानी लिंक भी इसका हो सकता है। लगभग 15 से 20% लोगों में लिवर का बढ़ना, इनलार्ज होना जेनेटिक होता है, यानी कि वो आपके पेरेंट्स से, फोर फादर से आप में आता है। उसके बाद आता है कि कुछ ऑटो इम्यून यदि प्रॉब्लम है किसी को तो लिवर इनलार्ज हो सकता है। इसके बाद है आपका कैंसर या कोई serious infection viral like viral hepatitis, उसके कारण भी आपका जो लिवर है वो इनलार्ज हो जाता है। फूड में आपका बेसिक यही है कि आप बहुत ज़्यादा तला भुना, बहुत ज़्यादा मीठा और बहुत ज़्यादा अल्कोहल का सेवन ना करें, उसके कारण भी आपका लिवर इनलार्ज होता है। इसके मैनेजमेंट में, ट्रीटमेंट में, प्रिवेंशन में एक ही बात है कि यदि आपका लिवर इनलार्ज है और फर्स्ट स्टेज में है तो बहुत ज़्यादा डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन यदि उसके साथ और सिम्टम्स हैं और कॉज हैं, जैसे कि पेट में दर्द होना, लिवर फैटी है, लगातार फैटी हो रहा है, वज़न का लगातार बढ़ना और आपको खाना अच्छे से ना पचना, कॉन्स्टिपेशन होना, कमज़ोरी लगना या फिर जॉन्डिस का बार बार आना, यदि आपके लिवर इनलार्ज होने के साथ साथ ये चीज़ें आती हैं तो फिर आपको इमीडिएटली डॉक्टर्स को कंसल्ट करने की आवश्यकता है। लेकिन यदि ये चीज़ें नहीं है, ओनली लिवर इनलार्ज है और फर्स्ट स्टेज में है, तो फिर आप एक्सरसाइज करिए, हरी लाल सब्जियां खाइए, चुकंदर खाइए, गाजर खाइए, आप पपैया खाइए, अमरूद खाइए, साग खाइए, मूली की भुजिया खाइए, यानी बॉइल्ड करके मूली खाइए आप भुजिया के रूप में, कच्ची मूली आप ना खाएं। प्लस आप अपना वेट रिडक्शन प्रोग्राम तैयार करिए, वेट रिड्यूस करिए, तो इससे फिर आप बच पाएंगे और ठीक भी हो जाएंगे और आगे कोई कॉम्प्लिकेशंस आपको नहीं होगी। लेकिन यदि इस तरह का कुछ है, आपको प्रॉब्लम हो रही है, दर्द हो रहा है और बार-बार ये चीज़ें परेशान कर रही हैं, तो आप एक स्कैन करा सकते हैं, फाइब्रो स्कैन या अल्ट्रासाउंड या फिर एक एमआरआई करा सकते हैं, एक एलएफटी plus CBC, उससे फिर क्लियर होगा, एक डायग्नोसिस बनेगा कि इसका अंडरलाइन कॉज क्या है और फिर उसका एक ट्रीटमेंट आपको मिलेगा और आप ठीक भी हो जाएंगे। Thank you very much and take care yourself.